हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यह Rank pushing का एपिसोड नंबर, इसे आप थ्री समझ सकते हो क्योंकि इस सीज़न मैंने ऑलरेडी दो वीडियो डाल चुका हूँ, ये तीसरा वीडियो होने वाला है, तो इसे एपिसोड नंबर थ्री समझो। तो यहाँ पर अभी मेरा स्कोर देखोगे तो वो सात हज़ार के आसपास मेरा स्कोर है। अब आप में से कई लोग कल के वीडियो में दो तीन लोग ही कमेंट किए हैं और जनरली मेरे फ्रेंड लिस्ट के एक दो लोग भी बोल रहे थे कि मैं ग्लिच लगाकर पुश किया हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको रुको एक चीज़ बताता हूँ, ग्लिच वालों का आईडी दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो टॉप वन वाले का मैंने आईडी इंस्पेक्ट किया, इसका प्रोफाइल दिखाता हूँ कि ग्लिच लगा के खेलने वाले का प्रोफाइल कैसा होता है। तो इस बंदे ने 700 मैच खेला है, इसमें देखो भाई केडी इसका 2.5 का है। सबसे इंपॉर्टेंट है ये रिवाइव्स, ये रिवाइव में देखो भाई इकतीस सौ रिवाइव है 700 मैच में, मतलब ऑलमोस्ट आप चार गुना ज़्यादा है मैच से, ठीक है, 700 मैच से चार पाँच गुना भी ज़्यादा है। अब यहाँ पर सेकंड नंबर आईडी वालों का देखते हैं, सेकंड नंबर पे जो है उसका आईडी देखते हैं। यहाँ पर उस उनका टॉप थ्री रेट भी आपको सत्तर से कम ही देखने को मिलेगा और केडी तो कम रहता ही रहता है। इसका भी रिवाइव देखोगे तो चौबीस सौ के आसपास है सात सौ मैच में। अब यहाँ पर टॉप थ्री का आईडी मैं दिखाता हूँ आपको, इसका प्रोफाइल देखोगे तो इसका भी वही हाल है यार। रिवाइव देखो भाई कितना ज़्यादा है, इसने चार सौ मैच के आसपास खेला है। और केडी देखोगे तो सबका केडी कम है भाई, ग्लिच लगा के खेलेंगे तो केडी कम रहेगा ही रहेगा। अब यहाँ पर पाँच सौ पंद्रह सौ इसका रिवाइव है। अब मैं आपको अपना प्रोफाइल दिखाता हूँ। अगर आप ये समझो कि तीस परसेंट से ज़्यादा अगर रिवाइव है ना मैच से, तीस परसेंट मतलब तीन सौ मैच खेला है तो सौ से ज़्यादा रिवाइव है तो समझ लेना उस बंदे ने ड्रैम डैमेज लिया है। अगर वो तीन चार गुना ज़्यादा है तो समझो वो ग्लिच लगाया है। अब यहाँ पर मेरा प्रोफाइल देखोगे तो मेरा सेवेंटी सेवन का टॉप थ्री रेट है भाई, और केडी देखोगे तो दस का केडी है। और रिवाइव देखोगे तो निन्यानवे मैच में मेरा बस रिवाइव तैंतीस का, नहीं तैंतीस बोल रहा हूँ यार, तेईस का है। तो फिर किस हिसाब से आप बोल रहे हो भाई कि मैं ग्लिच लगा कर पुश किया हूँ? भाई मैं ज़िंदगी में कभी ड्रम डैमेज भी नहीं लिया हूँ यार, ग्लिच लगाने का तो दूर की बात। यहाँ पर जो बंदे ड्रम डैमेज लेते हैं वो उनका रिवाइव बहुत ही ज़्यादा रहता है भाई। मेरा तेईस का ही है, देख सकते हो निन्यानवे मैच में मैं ज़िंदगी में कभी ड्रम डैमेज भी नहीं लिया हूँ भाई, ग्लिच लगाने का तो सोच भी नहीं सकता। और अभी तो मैं सोलो में खेलना स्टार्ट कर दिया हूँ, एक दो दिन में ही आपको मैं रीजन विंस पे देखने को मिल जाऊँगा। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो मैं स्क्वाड में खेल तो रहा था, लेकिन अपना दो बंदा जो है वो आया नहीं था भाई गेम में। मतलब कि ये गेम हम लोग, मैं और सौरभ डुओ वर्सेस स्क्वाड खेल रहे, वो भी इस टाइम पे मेरा ग्रैंड मास्टर था और मैं रीजन पे चल रहा था उस टाइम का मैच है। मेरे को इतना ज़्यादा उन दोनों बंदे पे गुस्सा आ रहा था यार कि क्या बताऊं, मतलब कि मैं रीजन पे चल रहा था भाई उस टाइम का ये मैच है और दो बंदे आए नहीं थे, माइनस लगता तो फिर गंदा माइनस लगता यार, गुस्सा आ रहा था भाई मेरे को।
तो हम अब दोनों गेम निकालने वाले थे जैसे भी करके। अब हमारे पास फेलको भी नहीं था यार, क्योंकि जो ब-, जिस बंदे ने फेलको लगाया था वो बंदा आया ही नहीं था गेम में। तो यहाँ पर हम लोग मोट हाउस में जाने वाले थे, तो यहाँ पर जीप लाइन लेकर जाते हैं यार, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दूर में है प्लेन से। तो इधर आके हम लोगों ने उधर जाके मतलब बहुत ज़्यादा लूट वगैरह किया और मैं बहुत बड़ा पार्ट वीडियो का कट कर दिया ताकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा बड़ा ना बने। अब उधर से मोट हाउस से हम लोग लूट वगैरह करके आराम से नीचे के साइड आ चुके थे। अब यहाँ पर सामने की तरफ जो है वो बंदे दिख चुके थे हमको यार फाइनली जो है वो। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात और बोलना चाहता हूँ यार, ये बात उन लोगों के लिए है जिसने ये बोला है कि मैं ग्लिच लगा कर खेला हूँ। भाई खुद तो ग्रैंड मास्टर कर नहीं सकते यार, मतलब मैंने रीजन कर लिया भाई, मतलब सोचो यार रीजन, भले ही मैं रीजन पे अभी मतलब हूँ नहीं, लेकिन रीजन क्या था, सिक्सटी नंबर पे मैं पहुँचा हुआ था जब मेरा ग्रैंड मास्टर लगा हुआ था। तो अब बाकी लोग जो पुश कर रहे हैं उनका ग्रैंड मास्टर लग नहीं रहा था तो उनकी जल रही थी, इसलिए मेरे को बोल रहे हो कि ग्लिच यूज किया है भाई। मतलब थोड़ा प्रोफाइल देखो यार, मतलब एक बंदे का प्रोफाइल दिख जाता है भाई, जो बंदा फेयर अनफेयर खेलता है उनका, उनके प्रोफाइल को देखने से पता लग जाता है। अब ये बात एक या फिर किसी से भी पूछ लेना जो ग्रैंड मास्टर पुश करता है, मतलब बहुत कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो बिना ड्रम डैमेज के खेलते हैं भाई, ना तो कि कोई ग्लिच लगाते ना तो कोई ड्रम डैमेज लेते, बहुत ही कम खेलते हैं। मेरे लिस्ट में ना जाने कितने ग्रैंड मास्टर प्लेयर है और सेवेंटी से एटी परसेंट लोग जो है वो मेरे खुद के फ्रेंड लिस्ट, मेरे खुद के फ्रेंड लोग ड्रम डैमेज लेकर खेलते हैं यार। औरों का तो छोड़ो भाई, मेरे खुद के फ्रेंड लोग ड्रम डैमेज लेकर खेलते हैं। मतलब अस्सी नब्बे परसेंट, दस परसेंट आपको ऐसे मिलेंगे जो एकदम फेयर पुश करते हैं, और उन दस परसेंट में मैं भी एक हूँ यार। मतलब बाकी लोग बहुत ज़्यादा ड्रम डैमेज लेकर खेलते हैं, ग्रैंड मास्टर वाले मतलब ड्रम डैमेज ही लेकर खेलते हैं, लेकिन बहुत कम ही लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो बिना ड्रम डैमेज लेकर खेलते हैं। मैं ज़िंदगी में कभी ड्रम डैमेज भी नहीं लिया हूँ यार, आपने कैसे बोल दिया भाई कि मैं ग्लिच लगा कर खेला हूँ। मेरा माइनस नहीं लगता लग रहा था भाई, मतलब जिस दिन मैं पुश कर रहा था स्टार्टिंग के दिन, इसलिए मैं रीजन कर पाया। मतलब, मतलब बच्चों का खेल नहीं है भाई रीजन करना है, बहुत ज़्यादा हार्ड लॉबी आता है, उस लॉ-, उस लॉबी में आपको सर्वाइव करके प्लस करना रहता है, प्लस उससे भी प्लस कब मिलेगा, जब आपका किल रहेगा तब जाके आपको प्लस भी मिलेगा, नहीं तो माइनस जाता है। तो फिर क्या ही बोलो यार, वो सब छोड़ो, अभी गेम प्ले पे <laughs> फोकस करते हैं। तो अभी तक तो मेरा चार किल हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पर सब। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बंदे थे इस टाइम पे ब्राज़ीलिया की इस साइड पे। तो यहाँ पर मतलब पूरा पूरा एक स्क्वाड था यार, और मेरा कॉल पे कॉल आया जा रहा है, लेकिन जब मैं गेम खेल रहा था उस टाइम पे कॉल नहीं आ रहा था, लेकिन ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इन गेम का, उस टाइम पे मेरा कॉल आ रहा था, तो इसको मैं कट वगैरह कर रहा था। सौरभ जो है पीछे जो है डाउन हो जाता है, तो इसको रिवाइव करने के लिए मैं जाता हूँ। भाई हर तरफ से बंदे मार रहे थे यार, आगे से भी बंदा मार रहा था, पीछे से भी मार रहा था। तो यहाँ पर आकर इसको मैं रिवाइव करने लग गया था, लेकिन मैंने सोचा कि पीछे भी एक वाल लगा लेते हैं भाई, पीछे से कोई बंदा ना मार दे, तो इस साइड भी एक वाल लगा के इसको मैं रिवाइव तो कर दिया था। तो हम लोग थोड़ा सा भी घिर चुके थे, मतलब फंस फंस चुके थे समझ लो अपने को। ये बंदा तो एक देखो, एक बंदा हम पे रस कर रहा है, मतलब आगे पीछे दोनों तरफ से हमको पड़ रहा था।
और सैंडविच बन चुके थे यार, यूँ समझ लो, ये मैं कहना चाहता हूँ। तो ये बंदा मेरे पे डायरेक्ट रश ही कर दिया भाई हम लोगों पे। तो इसको मैं कितना ज़्यादा डैमेज किया भाई, एम टेन से सौरभ ने इसको उड़ा दिया था। तो कोई बात नहीं यार, वैसे भी हम दो ही लोग खेल रहे हैं यार, मरते तो फिर माइनस लगता और मैं रीजन पे भी चल रहा था। तो बाकी उन दोनों को मैं बहुत ज़्यादा गाली दिया भाई, मतलब गाली नहीं दिया, डांटा, मैं गाली वगैरह किसी को भी नहीं देता, मेरा आदत नहीं, मैं मैं बचपन से ही गाली नहीं देता किसी को भी। जो मेरे को गाली देता था मैं सीधा उसको मार देता भाई, मारता था भाई। मतलब स्कूल लाइफ का तो सभी झग झगड़ा वगड़ा करते थे, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा बंदों मतलब जो मेरे दोस्त लोग होते हैं उनको मार देता था, जो मेरे को गाली देते थे उनको। तो यहाँ पर जो एक बंदा था ये जोन के बाहर से सौरभ को मार दिया था। तो इस पर मैं मतलब इस बंदे को तो मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था एम फोर्टी से, तो देन इसको मैंने रस करके उड़ा दिया था। अभी मेरे को जोन में भी जाना था भाई। अभी मेरा देखो छः किलो हो चुका है इस टाइम पे और दस बंदे इस टाइम पे अलाइव है टोटल, मेरे को छोड़कर नौ बंदे बचे हुए हैं। तो अभी मैं सोच मतलब ये गेम रिकॉर्डर का रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो मैं स्टार्टिंग के दिन बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं किया हूँ भाई। गेम मतलब जो रिकॉर्डर ऑन ही नहीं किया था भाई, क्योंकि रिकॉर्डर ऑन करने से और मैं चार्ज में लगाए लगाए खेल रहा था तो मतलब और भी फ़ोन लेग करने लगता, और अगर रिकॉर्डर ऑन कर देता तब तो गेम ही नहीं चलता भाई। ऊपर से मैं चार्ज में लगाए लगाए खेल रहा था, इसलिए मैं स्टार्टिंग के दिन बिल्कुल भी मैच जो है रिकॉर्ड ही नहीं किया था। तो इसलिए आपको गेम रिकॉर्डर से वीडियो रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आके ये वेस्ट अपग्रेड मैं करने वाला था, तो यहाँ पर मैंने अपना रिकॉर्डर ऑन कर लिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो बारह वाल था और एक नेट था, मतलब एच यू डी दिख रहा है मेरा कस्टम एच यू डी। तो आप समझ सकते हो कि ये मैंने गेम मतलब रिकॉर्डर से रिकॉर्ड कर किया था इस टाइम पे। तो अभी तो बंदे ही बंदे थे भाई, पता नहीं किधर किधर थे, तो उतने ज़्यादा बंदे भी अलाइव नहीं थे, लेकिन फिर भी दस बंदे अलाइव थे इस टाइम पे। लेकिन जितने भी बंदे बचे हुए थे वो रिवर के उस साइड थे ऐसा मेरे को लग रहा था। लेकिन जस्ट सामने से एक बंदा मेरे को फायर करता है भाई, वो पेड़ के पीछे चला गया था। अब मैं ऐसे ही फायर कर दिया था, अगर उस पर एम आएगा तो मतलब उसको डैमेज लग जाएगा करके, लेकिन वो रीज मतलब पेड़ के पीछे था इसके लिए उसको डैमेज नहीं गया। लेकिन वो बंदा ओपन में आकर इस सामने वाले पेड़ पर आ गया, तो यहाँ पर इसको मैंने बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर दिया था। अभी पत्थर के पास मेरे को एक बंदा दिखा, मतलब हम दोनों बंदे इस साइड थे, बाकी सभी बंदे रिवर के उस उस साइड पे थे भाई, जितने भी बंदे बचे थे। तो मैंने जस्ट ऐसी एक नेड फेंक दिया था, अगर वो बंदा वहाँ से निकलता नहीं तो उसको मतलब मर जाता भाई। वहाँ पर ही नेट जाके मेरा फटा हुआ था, फटा था। तो यहाँ पर मैंने एक ये फ्रिज ग्रेनेड मार दिया। अब ये बंदा वाल लगा लिया था। सामने मेरे को एक और बंदा दिखा, इसको मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज करके डाउन कर दिया था। अभी मैं जोन में नहीं था, तो ये देखो एक बंदा भी जस्ट एलिमिनेट हुआ। तो मेरे को पता चल गया कि ये ग्रीन वाल वाला जो है वो एलिमिनेट हो चुका था, क्योंकि इसको मैंने डैमेज भी किया था, तो ये बंदा एलिमिनेट हो गया यार। मतलब आप हमेशा किल पेड पे ध्यान देकर खेलो, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अभी देखो सामने एक बंदे को मैंने डाउन किया था, लेकिन उसका किल किसी और ने चुरा लिया, क्योंकि मैं किल पेड पर ध्यान देकर खेल रहा हूँ यार, इसलिए मेरे को पता चल गया कि वो मेरा किल चोरी हो गया। अभी कोई और बंदा रहता या फिर किल पेड पे अगर मैं ध्यान नहीं दिया रहता तो कोई बंदा क्या करता, वाल तोड़ तोड़ के उस बंदे को फिनिश करना चाहता, लेकिन मेरे को पता लग चुका था कि मेरा किल चोरी हो गया है, इसलिए मैं वाल वगैरह नहीं तोड़ा, वहाँ से डायरेक्ट निकल चुका था। तो किल पिट पे अगर ध्यान देकर, किल पेड पे अगर ध्यान देकर खेलोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा और मतलब गेम इजी जाएगा यार। मतलब किल पेड पर ध्यान देकर खेलोगे तो अगर कोई हैकर भी आता है तो भी आपको पता चलेगा। हैकर के बारे में बोलना भूल गया यार, मैं स्टार्टिंग के दिन खेला था ना, तो अभी तक तो इस सीज़न मेरे को एक भी हैकर देखने को नहीं मिला है भाई। मतलब काफ़ी अच्छा लगा ये चीज़ देखकर मेरे को, और ठीक है यार, अच्छा लगा मेरे को क्योंकि एक भी हैकर नहीं आया भाई इस सीज़न, मेरे को एक भी हैकर देखने को नहीं मिला था। तो फाइनली इस वाले मैच में हमने कर लिया था बुइया। और ये देखो रीज़न पे था भाई, मैं पाँचवें मतलब ग्रैंड मास्टर फाइव पे था, मतलब कि रीज़न पे चल रहा था और मेरा ग्यारह किल था। तो फिर यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।